हर धड़कन में एक राज होता है बात को बताने का एक अंदाज होता है जब तक ठोकर ना लगे बेवफाई की हर किसी को अपने प्यार पर नाज होता है कुछ ऐसा ही राजिस्तान की राजनीती में देखनों को मिला जब कुछ दिन पहले कॉंगरिस मंतरी मंदल से बरखास तो पूर वो मंतरी राजिन गुड़ा को बेवफाई की ठोकर लगी तो उन्होंने लाल डायरी के रूप में अपनी धड़कन में छुपे रास को अपने ही प्रदेश की दोनों प्रमुख पार्टियों ने अपने अपने तरकश के तीर तयार कर लिया है और अब उन्हें चलाना भी शुरू कर दिया है लेकिन इस बार के चुनावों में एक प्रमुख बात ये देखने को मिल रही है कि दोनों ही पार्टिया एक दूसरे के खिलाफ इतना नहीं बोल नहीं जितना इनके लोग आपस में एक दूसरे के खिलाब बोल गए राजिस्तान में कॉंग्रेस की सरकार बनते से ही पार्टी की अंदरूनी कले खुल कर सामने आई थी पाइलेट और गहलोद गोट आपको जानकारी के लिए बता दें कि आपस में ऐसे ओलजे कि प्रदेश को होटल वाली राजनीती भी देखने को में और ऐसे में तारीक आई 13 जून 2020 जब गहलोद के सबसे ज़्यादा विश्वस्मिय से पैसला है आटी डीसी चेर्मेन धर्मिन राठोड के घर पर पड़ा इंकम टेक्स का छापा केंद्रिय रिजर्ब पुलिस बल के सिपाही राठोड के घर और उसके आसपस देनाते और कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि सुरक्षा का गेरा इतना मजबूत था कि कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता खेर चानमीन पूरी हुई इंकम टेक्स की टीम भी लोट गी और बीते कुछ महीनों की अगर बात करें तो हमने गहलोग सरकार के अभी तक के कारेकाल में सरकार की कुपलब्धी का जश्न भी देखा और सरकार के किलाब सडकों पर विपक्ष का हुजूम भी देखा सरकारी करमचारियों की नाराज़गी से लेकर करीब करीब हरेक वर्ग हरेक तबके का धरना प्रदर्शन भी देखने को बिला कुछ माने तो कुछ बिना माने अपनी अपनी रहा पर लोट गए लेकिन गहलोट सरकार और प्रदेश कांग्रेस में सर फोटावल है की ठमने का नाम नहीं ले रही बड़ी मुश्किल से ऐसा लगा कि पालेट और गहलोट का विवाद अब थमसा गया लेकिन तुरांथी विधान सवा सत्र शुरू होने से पहले ही गहलोट सरकार में शामिल मंत्रियों ने अपनी ही सरकार और सी एन गहलोट के खिलाफ कई मुद्दों को लेकर मोर्चा खुट दिया और जैसा कि हमने शुरूआत में ही बताया था कि अपसे कुछी महीनों में राजस्थान में विधान सवा चुनाव है ऐसे में चुनावी घमासान छिड़ना तो तैह था तो आपको जानकारी के बता दे बैठे बैठाए विपक्ष को धाली में सजा कर कॉंग्रेस के ही पूर मंतरी राजजन गोडा ने एक ऐसा मुद्दा दे दिया जिसने विपक्ष के लिए मानो संजीवनी का काम कर दिया और भाज़पा की लगबब सभी चोटे बड़े नेता ने राज़स्थान की गहलोत सरकार को चारों और से गहर लिया और महिला अत्याचार और लाल डायरी भाज़पा के हरेक प्रचार अभिहान का मुख्य हिस्सा बन चुकी है यहाँ तक कि आज प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी ने राज़स्थान के सीकर मही जन सभा तक में ये कह डाला कि लाल डायरी में कॉंग्रेस सरकार के काले कारणा में चुपे हैं जिस वज़े से कोई भी कॉंग्रेसी उस लाल डायरी का जिकर आते ही चुक पी साथ लेता है जी हाँ हम बात कर रहे हैं गुड़ा की उसी लाल डायरी की जिस कारण राज़स्थान में राज़नितिक बवाल अलब थमने का नाम नहीं ले रहा राज़न गुड़ा और दिव्या मदेर्ण बहुत पहले से अपनी ही सरकार के खिलाफ लगातार बयान बाज़े कर रहे हैं और राज़न गुड़ा को तो इसका परिणाम भी मिल चुका है विधान सभा से निलंबित किया जा चुका है मंदरी मंडल से बरखास किया जा चुका है और यहीं नहीं करीब एक साल पुराना भरष्टाचार का मामलभी गुड़ा के खिलाफ खोला जा चुका है लेकिन गुड़ा है कि रुखने का नाम नहीं ले रहे और अब तो उन्होंने उदैपुर वाट्टी को कवर करने के लिए करीब 10-11 दिन की उट गाड़ा यात्रा भी शुरू कर दी है उनका कहना है कि उन्होंने जो भी कहा है वो उससे पीछे नहीं हटें तो यह तो रही गुड़ा और उनकी लाल डाइरी की दास्तान आईए बात करते हैं इसी कहानी के एक और किरदार से जिनका जिक्र हमने शुरूआत में किया था जी हाँ इस पूरी धमा चौकडी के मुख्य किरदार है धर्मेंदर राठोड जिससे लेकर अभी तर जब से ये लाल डाइरी का विवाज शुरू हुआ तब से बहुत कुछ मीडिया में नहीं आया हलाकि इसके कई कारण हो सकते हैं लेकिन फिर भी राठोड की तुरंद कोई प्रतिक्रिया ना आना दाल में कुछ काले की और इशारा कर रहा है और अब देखने वाली बात ये है कि पालेट के साथ विवाद हो या सीम गहलोत के कोई और मुसीवाद हर बार संकट मोचक बने धर्मेन राठोड आखिर अभी तक चुप क्यों थे और एकदम से गायब कहा हो गय थे और आए भी तो सिर्व इतना कहा दिया कि गोड़ा मेरे घर जरूर आए थे पर मेरी डाइरी जो कि लाल नहीं थी इंकम टेक्स विवाग अपने साथ ले किया था और गोड़ा के तेवर देखकर ऐसा लगता है कि वो बीजे पी का महरा बन कर काम कर रहे हैं अब क्या लगता है आपको क्या वाकई में उस लाल डाइरी में कुछ था या लाल डाइरी है भी या नहीं क्योंकि कहने वाले तो यहां तक भी कह रहे हैं कि डाइरी में उन सभी वित्तिय लेंदेन का विवरण है जो दो नंबर में हुए थे क्रिकेट एसोसेशन चुनाव राजे सभा के लिए किसे पैसा दिया गया राजनीतिक संकट के दोरान किस विधाय को कितना पैसा मिला ये सब इस डाइरी में मौझूद है महराल धर्वेंडा ठोड का एकदम से शेहर से नदाराद हो जाना कई सवालों को जन्म देता है इन सवालों के कम मिलेंगे जवाब ये तो अब वक्त ही तै करेगा तब तक दीजे अजाज़त नमस्कार